दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर। फ्रेंड, अभी जिस तरह से 28 मई 2023 को IAS Prelims का एग्जाम हुआ, अभी इसमें यह हुआ कि अपने आप में एक इतिहास बन के आया कि जिस तरह से पेपर काफ़ी ज़्यादा टफ, जिसमें हम बोल सकते हैं जीएस का पेपर चाहे वो CSAT का पेपर हो, दोनों के दोनों पेपर काफ़ी ज़्यादा टफ थे। इवन CSAT ने इस बार अपने औकात से बाहर जाकर क्वेश्चंस पूछे, जिसमें हम कह सकते हैं कि कैट लेवल या फिर अगर बात करें तो आईआईटी जेई लेवल के जो है क्वेश्चंस हमें मैथ्स के अंदर हमें जो है देखने को मिले। अब एक जो टेंथ स्टैंडर्ड की जो मैथ्स है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो सच में वाकई काफ़ी टफ हमें पेपर हमें जो है CSAT का और साथ में जीएस का भी देखने को मिलता है। मैं जीएस में तो नहीं, बट मैं ये बोल सकता हूँ कि CSAT का पेपर सबसे ज्यादा टफ था। जीएस में भी एलिमिनेशंस जो है काम नहीं हुए, यानी कि यहाँ पर एलिमिनेशन जो है एलिमिनेटेड हो गया। हम इस पर भी अभी बाद में चर्चा करेंगे। अभी जो हमारा मेन टॉपिक है कि 84,000 Aspirants क्या सच में पास हुए हैं CSAT में। जिस तरह से आप देखें लास्ट के दो दिन से अगर बात करें कि बच्चे ये कह रहे हैं कि सर 84,000 बच्चे ही CSAT में पास हुए हैं तो कट ऑफ इतना जाएगा उतना जाएगा, तो इस पर हम लेके बात करेंगे कि 84,000 Aspirants का डेटा कहाँ से निकल के आ रहा है, कैसे निकल के आ रहा है और इसके ऊपर क्या-क्या हो सकता है। एक तो एक एलिगेशन ये भी लग रहा है कि अभी जिस तरह से कैट ट्रिब्यूनल के अंदर बात करें तो इस बार CSAT का पेपर को 23% के हिसाब से माना जा रहा है कि वो मतलब कि इवन CSAT जो कैट ट्रिब्यूनल होती है उसमें उन्होंने ये बोला है कि इस बार 23% जो पीएल जो दाखिल हुई है उसमें बोलते हैं कि इस बार जो पासिंग मार्क्स है वो 33% CSAT से हटाकर 23% जो है कर देने चाहिए। हालांकि फाइनल डिसीजन अभी तक कुछ नहीं आया है, क्योंकि जी तो आपको पता है कि फाइनल डिसीजन जो होगा वो कहीं ना कहीं UPSC ही जो है हमें लेगा। तो इसके ऊपर पहले ये समझते हैं कि 84,000 डेटा हमारा कहां से निकला। जिस तरह से आप देखें कि 9 तारीख को कुछ डेटा इस तरह से रूमर हो रहा था, जिसको आप बोल सकते हैं ट्विटर, Telegram, जो, जो भी है कि भाई 84,000 Aspirants जो हैं लाइक कॉपी चेक हुई है, बाकी सारे CSAT में फेल हैं। तो इस तरह के जो डेटा की अगर हम बात करें तो इस पर प्लीज अभी आप रिले नहीं रख सकते, क्योंकि जब तक UPSC की एनुअल रिपोर्ट ना आ जाए, राइट। क्योंकि 84,000 अपने आप में भी कुछ हो सकता है, कुछ बच्चों को डिप्रेशन के अंदर डालने के लिए भी किया जा सकता है। तो आप देखिए हमारे पास तो प्रूफ नहीं है ना, ऑथेंटिक प्रूफ तो हमारे पास है नहीं, तो हम कैसे इस चीजों को जो है मान लें। नो डाउट पेपर टफ था, ये बात जायज है, लेकिन जो ये 84,000 का डेटा है अभी हम इस पे जो है बिलीव नहीं रख सकते, क्योंकि जब तक हमारी UPSC के अगले साल एनुअल रिपोर्ट नहीं आता थी तब तक हम इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। तो अगर कुछ बच्चे अगर ऐसा सोच रहे हैं कि यार 84,000 है मेरा तो नंबर आएगा नहीं, 5.5 लाख 6 लाख लोगों ने एग्जाम दिया तो मेरा कैसे होगा, तो प्लीज अपने आप को डिमोटिवेट मत रखें। अगर आपका स्कोर, मैं अगेन कह रहा हूं, अगर आपका, अगर आपका CSAT 33 के आसपास चल रहा है और आपका जीएस में स्कोर 70 से के प्लस है तो प्लीज आप लग जाइए, क्योंकि कोचिंग की जो कीज होती हैं आप ये मान के चलना करीब 10 टू 15 क्वेश्चंस का हमें डिफरेंस जो है हर एक मैक्सिमम कोचिंग सेंटर की कीज के अंदर वेरिएशन हमें देखने को मिल रहा है। तो जिनके भी 70 प्लस, मैं talking about the general category के अगर है उसके हिसाब से आप अपना S C, S T, O B C, E W S को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें, 2-4 मार्क्स नीचे, तो आप अपने हिसाब से लगे रहें। क्योंकि देखिए ये टाइम अभी पढ़ने का है और अभी मेंस आने का टाइम, जिस तरह से सितंबर में मेंस है और मेंस में आपको लिखना पड़ेगा, तो यहाँ आपको आंसर राइटिंग बहुत ज्यादा जो है कुल मिला के करनी पड़ेगी। नो डाउट पेपर टफ था, ये हम खुद कह सकते हैं। इस बार कोचिंग सेंटर सारे के सारे एक्सपोर्ट हो गए हैं, बिल्कुल एक्सपोज जिसको कहते हैं, हैवी हैवीली जो है जिसको बोल सकते हैं एक्सपोज हुए हैं। यहाँ पे UPSC देखो क्या कहना चाहता है। UPSC ये कहना चाहता है कि आप किसी कोचिंग के ऊपर बिलीव ना रखें, आप अपने सेल्फ स्टडी के ऊपर बिलीव रखें। वो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वे में इक्वालिटी को लेकर प्रमोट करना चाहता है। अगर मैं बात करूं जीएस पेपर वन की, अगर मैं जीएस अगर CSAT के पेपर की बात करूं तो कहीं ना कहीं यहां पर मुझे भी लग रहा है कि बायस्ड पेपर जो है बनाया जा रहा है, क्योंकि जब टेंथ लेवल का स्ट्रिक्टली वहां मेंशन कर रखा है और आप जो है आईआईटी जेई या फिर कैट लेवल का एग्जाम जब आप दे दे रहे हो तो ये कहीं ना कहीं बायस्ड मुझे भी लग रहा है। हो सकता है शायद उनके दिमाग में कुछ ऐसा हो कि हमें नॉर्मल कैंडिडेट को हटा के हमें टेक्निकल बैकग्राउंड वालों की ज़्यादा आवश्यकता है। आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ये भी कहीं ना कहीं एक मुद्दा देख, देखने को मिल सकता है। तो CSAT को लेकर नो डाउट कि CSAT आज के समय अगर बात करें तो चाहे वो इंग्लिश मीडियम हो चाहे हिंदी मीडियम हो, उनके लिए गले की फांस बना हुआ है, ये बात हकीकत है। तो इसको लेके इन फ्यूचर में डेफिनेटली कुछ ना कुछ आएगा। जिस तरह से अभी हाल ही में अगर बात करें पीएलए भी दाखिल हुई है कि जिसके अंदर अगर बात करें तो ट्वेंटी थ्री परसेंट के हिसाब से कि बोला गया कि पासिंग मार्क्स जो ट्वेंटी थ्री परसेंट उसको किया जाए थर्टी थ्री परसेंट के हिसाब से। तो मैं यहाँ पे सिर्फ ये बोलूँगा कि इस तरह के डेटा के ऊपर भी ऑथेंटिसिटी हम नहीं ला सकते, बाकी हम देखेंगे। बाकी अब एक चीज़ और मैं एनालिसिस करने की बात करूँ तो इस बार वैकेंसीज बढ़ी हैं, तो हो सकता है यस कट ऑफ जो है थोड़ी सी लो जाएगी जाएगी। और जिस तरह से अगर आप कट ऑफ का ट्रेंड भी देखें तो कहीं ना कहीं चीज़ें हमारे हिसाब से इस तरह से घूमते हुए हमें जो है नजर आ रही हैं कि पीटी की भी कट ऑफ और या फिर मेंस की कट ऑफ जो हमारी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत हमें अगर बात करें मेंस की बढ़ रही है और, और प्रीलिम्स की जो कट ऑफ है वो कहीं ना कहीं कम हो रही है। तो 84,000 का डेटा अभी हम इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकते, लोग बड़ी बड़ी बातें कर सकते हैं, लेकिन अभी ऑथेंटिसिटी इसके ऊपर मतलब कि अभी तक क्वेश्चन मार्क हमारी तरफ से जो है लगा हुआ है। बस मैं ये बोलूंगा आप पढ़ते रहिए, जो भी है जिस तरह से भी है आप बिल्कुल अच्छे से जो है करते रहिए। और इस बार की अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं अगर बात करें तो जैसे कि फिजन IAS, इंडाइट, IAS चाचा, आप समझ जाएं इनके सबके current affairs maximum heavy loaded जो है फेल हुए हैं। UPSC यही चाहता है कि आप पीआई, पीआईवी को स्ट्रिक्टली फॉलो करें और साथ में जो डेली न्यूज़पेपर है आप उससे अपने खुद के नोट्स बनाएं तो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से निकल पाएंगी। तो बस मुझे यही कहना था दोस्तों, बाकी थैंक यू।